देश में बहुत सी कंपनी है जो अब इलेक्ट्रिक गाडियों को लोगों के लिए ला रही है। ये इसलिए शुरू की गई है ताकि पेट्रोल डीजल से फैनने वाला प्रदूशन जल से जल रोका जाए। ऐसी ही एक कंपनी टाटा भी जल लोगों के लिए किफायती दाम प अपनी इलेक्ट्रिक गाड़ी लाँच करने जा रही है जो आपके बजट में आ सकेगी। जैसे कि आप जानते हैं कि टाटा की नैनो गाड़ी बहुत साल पहले लाँच हुई थी जिसकी कीमत ने पुरी मार्केट को हिला दिया था। ये गाड़ी को खास कर सभी लोगों के बजट के इपसाप से बनाये गया था। इसके लाँच होने के बाद बहुत से लोगों के गाड़ी के प्रती अलग अलग रियक्शन थे। उसकी वज़़ा बस यही थी कि टाटा नैनो का प्रचार गरीबों की गाड़ी के रूप में हो गया था। क्योंकि भारत में बावे की चीज माना जाता है। ऐसे में कोई कैसे ये बात सुन सकता है कि उसके पास गरीबों वाली गाड़ी है। इन सब के चलते नैनो सभी लोगों के उम्यूदों पर घरी नहीं उतर पाई। इसी को देखते हुए अब टाटा फिर से नैनो को वापस लाने की त्यारी म हैं जहां अब उसे इलेक्ट्रिक वहन के तौर पर लोगों के लिए जल लौच करेगी। आने वाले समय में इगाडियों का दौर है जिसके चलते टाटा नैनो भी इसी अफ़तार में लोगों के लिए लाई जाएगी। 37 की कीमत की बात करें तो टाटा नैनो की तरह ही इस भी सबको चौकाने वाली है। ये बात टाटा कंपनी की तरफ से कही गई है। जैसे नैनो की कीमत सभी गाडियों से कम थी उसी प्रकार इस टाटा नैनो इलेक्ट्रिक कार की कीमत भी सभी इलेक्ट्रिक कारों से कम होगी। न्यूज रूम से मैं अभिशिक मसी।